हेलो फ्रेंड्स, तो देखिए आज हमने बनाया है मसाला मशरूम। तो आप देख ही सकते हैं कि कितना ज़्यादा अच्छा बना है। तो बहुत आसान है बनाना, चलिए देखते हैं कि हमने इसे कैसे बनाया है। तो यहाँ पे मैंने मशरूम लिया हुआ है जिसे अच्छे से मैंने वॉश कर लिया है, और जो बड़े मशरूम थे ना उनको बीच में से हाफ़ कट कर लिया है, और जो छोटे थे उनमें बस नॉर्मल एक कट लगाया है, पूरा हाफ़ उसको अलग नहीं किया है। अब एक चम्मच भर के यहाँ पे हम लहसुन अदरक और एक हरी मिर्च है उसका पेस्ट इसमें डालेंगे, और आधी चम्मच इसमें हम थोड़ा कलर वाली मिर्च यानी कश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे, और एक चौथाई चम्मच इस पर हल्दी डालेंगे, और इनको हम बहुत अच्छे से मिला लेंगे और हम मशरूम को मैरिनेट करने के लिए रख देंगे। तो इनको मैरिनेशन के लिए हमको रखना है तो 15 से 20 मिनट के लिए इसको हम साइड में रख देंगे। तो हमारा मशरूम जो है वो बहुत अच्छे से इसमें सारे फ्लेवर्स आ जाएंगे, मैरिनेट हो जाएगा। तो चलिए अब आगे की हम प्रोसेस देख लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई ली हुई है, उसमें अब हम क्या करेंगे कि अपने मशरूम डालेंगे। तो 15 मिनट लगभग हो गए हैं इसे मैरिनेट किए हुए। तो हम पहले ना इनको अच्छे से भून लेते हैं पहले। तो इसमें क्या होगा, हमारा जो मशरूम है तो वो आधा जो है अभी कुक हो जाएगा भुनते भुनते, और इसमें एक अच्छा सा सोंधापन भी आ जाएगा भुनने में। तो इसको धीरे धीरे करके अच्छे से इसको भून लीजिए। तो लो टू मीडियम फ्लेम पे हमको इस तरह से इसको चलाते हुए अच्छे से भून लेंगे। अब भुनने का जो है ना, देखिए यहाँ पे हमारा जो मशरूम है अच्छे से भुन गया है। तो कैसे पता चलेगा, एक तो जो हमने मसाला डाला था तो देखिए उसमें से तेल जो है वो सेपरेट हो गया है, तो मसाला भी भुन गया है। और दूसरा क्या है, मशरूम जो है वो साइज़ में अपने छोटे हो गए हैं, वो सिकुड़ जाते हैं थोड़े। तो अब मशरूम को निकाल लीजिए। उसके बाद उसी पैन में मैंने तेल डाल लिया है और इसमें हाफ़ टी स्पून में जीरा डाल रही हूँ। जीरा अच्छे से क्रैकल हो जाएगा उसमें, तो चार खड़ी लहसुन जो है वो डाल रहे हैं। पेस्ट हमने ऑलरेडी अच्छे से मैरिनेशन में डाला हुआ था। अब यहाँ पे एक प्याज है तो उसको मैंने लंबा कटा हुआ है, ये बारीक लंबे कटे हुए हैं पतले पतले, तो उसको डाल दिया है। तो एक ज़्यादा बहुत ज़्यादा बड़ी प्याज नहीं, मीडियम साइज़ की प्याज जिसे मैंने इस तरीके से लंबाई में काट लिया है। अब इनको हमको तब तक अच्छे से भून लेना है जब तक कि इनका जो कलर है वो अच्छा सा गोल्डन सा नहीं हो जाता है। तो इस तरीके से बनाए, अगर हमारा प्याज का जो कलर गोल्डन हो जाए ना तो बड़ा अच्छा इसमें से मसाला बन के तैयार होता है। अब एक मीडियम साइज़ की टमाटर, उसे भी मैंने बारीक काट लिया। प्याज गोल्डन हुआ तो फिर टमाटर डाल दीजिए। अब टमाटर डाला है तो थोड़ा सा इसमें नमक डाल देते हैं, जिससे हमारा जो टमाटर है वो थोड़ा आसानी से गल जाता है। तो इसमें नमक डाल दिया है, फिर थोड़ा हम अच्छे से इसको मिला देंगे। तो अभी क्या है, थोड़ा हमारा जो टमाटर प्याज ये सारा अच्छे से मसाला जो है इसका अब तैयार हो रहा है। तो मैंने यहाँ पे बहुत थोड़ी सी, मतलब एक चौथाई चम्मच अभी मैंने यहाँ पे हल्दी पाउडर डाला है, क्योंकि पहले भी हमने मैरिनेशन में हल्दी डाला था।
एक चम्मच भर के वन टीस्पून हमने यहाँ पे धनिया पाउडर डाला है और हाफ़ टी स्पून यहाँ पे तीखी वाली लाल मिर्च डाली है। अच्छा, अब टू टी स्पून यहाँ पे हम डालेंगे मटन मसाला। तो इससे मटन मसाला डालने से ना बहुत अच्छा वाला फ्लेवर आता है, तो मतलब मशरूम खाने में मज़ा आ जाती है एकदम। तो अगर मटन मसाला किसी को थोड़ा सा लगता है शायद वेजिटेरियन को कि आ, कैसे डालें, तो आप फिर किचन किंग मसाला डाल दीजिए, नॉर्मल जो गरम मसाला आपके घर में हो वो डाल दीजिए। तो बस अब इनको हमने अच्छे से मिला दिया है। अब इसके साथ ही हम यहाँ पे अपना मशरूम जो है ना वो भी डाल देंगे। अब जो है मशरूम और ये प्याज टमाटर में जो हमने मसाले डाले हैं, ये सारी चीज़ें एक साथ भुनेंगी और जो भी फ्लेवर है ना सब एक दूसरे में अच्छे से आ जाएगा। और हमको बस इसको अच्छे से मिला देना है पहले। और अब मशरूम को हमको पूरे मसाले के साथ में अच्छे से भुनने देना है, जिससे कि जो फ्लेवर हमने मसालों का जो इसमें डाला हुआ है ना वो पूरा अच्छे से मशरूम में आ जाए। पहले हमने थोड़ा नमक डाला था, अब थोड़ा नमक हम अभी डाल देंगे इसमें, तो जिससे अब जो है ना नमक एकदम बराबर हो जाएगा। उस समय हमने टमाटर के हिसाब से थोड़ा नमक डाला था। अब इनको एक बार अच्छे से हम मिला लेंगे और उसके बाद क्या करेंगे कि लिड लगा देंगे और इसको बिल्कुल लो फ्लेम पे हम थोड़ा पकने देंगे, जिससे हमारा जो मशरूम है वो अच्छे से कुक हो जाए। तो इसको दो तीन मिनट के लिए पकने दीजिए, उसके बाद फिर एक बार चला लीजिए, फिर उसके बाद लिड लगा के फिर पकने दीजिए। तो इस तरीके से हमको इसको पका लेना है जब तक कि अच्छे से मशरूम हमारा कुक नहीं हो जाता। तो देखिए फ्रेंड्स कितना अच्छा दिख रहा है ये, पर अभी थोड़ी सी कसर जो है ना मशरूम में पकने में भी बाकी है। तो इस टाइम पे आप थोड़ा सा इसमें ना थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हैं। और हम इसको ग्रेवी वाला नहीं बना रहे हैं, तो हम इसी तरीके से इसको लटपटा बनाएंगे। तो यहाँ पे हम थोड़ा सा तीन से चार चम्मच पानी डाल देंगे और फिर इसको ढक के रख देंगे, जिससे हमारे मसाले ना जलें। और देखिए तीन चार मिनट के बाद हमने फिर लिड हटाई है। अब जो है ना मशरूम पूरी अच्छी तरीके से कुक हो चुके हैं, मसाला भी देखिए बहुत अच्छे से कुक हो गया है, ऑयल बिल्कुल अच्छे से सेपरेट हो गया है और बहुत बढ़िया हमारा मसाला मशरूम जो है वो बन के तैयार हो गया। यकीन मानिए खुशबू इतनी अच्छी आ रही है कि मैं क्या ही बताऊँ। तो देखिए अगर आप लोग को रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ उसे पसंद कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर भी कीजिए। और अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना भी बिल्कुल मत भूलिएगा। तो इसी तरीके की रेसिपीज़ जो हैं अच्छी अच्छी और सिंपल और इजी जो होती है ना, मैं कोशिश करती हूँ कि आप लोगों तक पहुँचाई जा सकें, जिससे आप लोगों को भी देखने में अच्छा लगे और बनाने में भी मज़ा आए। तो चलिए मिलते हैं अपनी नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय।